हलो फ्रेंड्स मैं हूँ है मन्थ और आज हम लाए हैं मोबाइल ओक्टापेट स्रीज का तीसरा लेशन तो इस लेशन में हम आपको एक नया पेच बजाना सिखाएंगे तो इस पेच में हम आरती का पेच तो हम इसको आरती में भी बजा सकते हैं और इसको डफ में भी हम इसको बजा सकते हैं तो आपको जैसा बने आप वह ऐसा बजा सकते हैं तो गाने में तो हम आपको बजा के नहीं सुनाएंगे गाने के लिए हमारा आप वार्शाप ग्रूप जॉइन किजिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो हम उस वार्षब ग्रूप में जो गाने में बजा के बताएं हैं वो आपको सेयर करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो का लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ सेयर भी कीजिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे कौन कौन से पेड में कौन कौन सा मेजिक लगा हुआ है तो चलिए चेक कर लेते हैं तो हमारा जो पहला पेड है उसमें देखते हैं तो इसमें आप देखे कुछ तबला टाइप का कुछ लगा हुआ है यहां पर देखिए यहां पर कॉंगो लगा हुआ है यहां पर जो मंदीर का बेल होता है घंटा वो लगा हुआ है यहाँ पर हमारा हाइस है, यहाँ पर मंजीरे का साउंड है, यहाँ पर डफ है, और यह हमारा बैस है, तो चलिए इसको बजाना कैसे है, वो बता देते हैं आप लोगों को, तो हम इसमें एक साथ जो हाईस है, उसमें दो पेड़ पले करेंगे, तो चलिए कैसे करेंगे, तो हम इसमें ऐसे साइड में ऐसे बजाते रहेंगे, देखिए, तो हम इसको ऐसे बजाएंगे ठीक है तो आप इसको कही तरीके से बजा सकते हैं तो यह अपने देख लिया समझे गए होंगे तो दूसरे में मंजीरे के साथ कैसे बजाएंगे तो हम इसको मंजीरे के साथ ऐसे बजाएंगे और इसको एक तरीका और होता है बजाने के लिए जो हम आपको बताते हैं हम इसको ऐसे भी बजा सकते ह唉 तो आसा करता हूं यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ सेयर भी कीजिए तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में